हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूं money view एप्लीकेशन में टॉपअप लोन क्या है, टॉपअप लोन के लिए कैसे अप्लाई करते हैं और टॉपअप लोन किन लोगों के लिए दिया जाता है। सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक आपके लिए वॉच करना होगा, जिससे कि पूरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना कुछ देरी के मैं वीडियो को स्टार्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि टॉपअप लोन क्या है, टॉपअप लोन किस किन लोगों के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों आपके लिए मैं बता दूं कि जैसे आपने पहले ही लोन ले रखा है और आपने 6-7 ईएमआई को पे कर दिया है, तो कंपनी की तरफ से आपको टॉपअप लोन दिया जाता है कि आप अपनी लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं और जो आपने पिछला अमाउंट लिया है उसको आप दोबारा से टाइम पीरियड को बढ़ा सकते हैं। जैसे कि अगर आपने लोन ले रखा है, आप पर जो ईएमआई चल रही है, जैसे कि आपकी जो भी डेट है, अगर आप इस लोन को टॉपअप लोन को ले लेते हैं तो आपकी ईएमआई की डेट भी बढ़ जाएगी और जो आपका पिछला लोन अमाउंट है वो भी सारा पे हो जाएगा। तो टॉपअप लोन के लिए अप्लाई करने के लिए सिंपली से आपके लिए क्या करना होगा, सिंपली से यहाँ पर टॉप अप के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है आपके लिए पढ़ लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में टिक के ऑप्शन पर क्लिक करके चेक एलिजिबिलिटी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जैसे ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है तो आपके लिए कुछ सेकंड का वेट करना है। जैसे ही प्रोसेसिंग पूरी हो जाती है इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपकी एनुअल फैमिली इनकम पूछी जाएगी। अगर आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं तो एक पे क्लिक कर देना है, अगर आपके सामने एक आता है तो इसी पे क्लिक रहने देना है। उसके बाद टिक के ऑप्शन पे क्लिक करके इसके और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जैसे कि आपके यहाँ पर लोन का ऑफर खुलकर आ चुका है। जैसे कि मेरे केस में यहाँ पर दोस्तों दो लाख पैंतीस हज़ार का लोन खुलकर आया है। अगर आपके लिए दोस्तों मैं आपके लिए बताऊं कि अगर आपकी लिमिट है वो कम खुलकर आ रही है यहाँ पर, तो आपके लिए यहाँ पर अगर आपकी मंथली सैलरी बढ़ चुकी है, जैसे कि आपने पिछली बार आपने जितनी भी डाली है उससे ज़्यादा हो चुकी है, तो इस पर क्लिक करना होगा। अगर आपकी सैलरी उतनी ही है तो वह नो पर क्लिक करना है। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं आपकी मंथली सैलरी बढ़ जाती है तो आपका लोन का अमाउंट भी यहाँ पर बढ़ सकता है। तो मेरे केस में मेरी सैलरी जितनी थी उतनी है, मैं नो पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। दोस्तों जो भी आपका लोन पहले का चल रहा होगा तो वो आपके सामने इस प्रकार का प्रीवियस बैलेंस लिखकर आ जाएगा। जैसे कि मैंने जो भी ईएमआई ली थी उसका सारा पे कर दिया था, थोड़ा बहुत बचा था।
तो यहाँ पर टोटल लोन मैंने जैसे कि आपके लिए बताया दो लाख पैंतीस हज़ार का मिल रहा है। जो मेरा प्रीवियस लोन है जो बाकी बचा था वो तिरासी हज़ार एक सौ तेईस रुपये है और जो लोन पैंतीस हज़ार दो लाख पैंतीस हज़ार में से ट्रांसफ़र मेरे बैंक अकाउंट में किया जाएगा वो एक लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये ट्रांसफ़र किया जाएगा। बारह मंथ की आप ई एम आई को बना सकते हैं और कम भी मंथ की आप ई एम आई को बना सकते हैं। टोटल प्रोसेसिंग फ़ीस जाएगी छः हज़ार सात सौ बीस रुपये। अगर आप इस लोन को लेना चाहते हैं, नीचे की साइड में आपके लिए कंटिन्यू का एक ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पर लिखा कंटिन्यू बट प्रोसीड, तो इस पर आपके लिए क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपके लिए ध्यानपूर्वक से सभी जानकारी को पढ़ लेना है। जैसे कि आपका जो पिछला लोन चल रहा था उसकी जो भी कुछ ईएमआई बची होंगी वो यहाँ पर टोटल प्रीवियस लोन में दिखाई देती होंगी और टोटल जो लोन अमाउंट है जितना भी बैंक अकाउंट में आपका ट्रांसफ़र किया जाएगा, जो भी लोन अमाउंट आपके लिए मिला था उसमें से माइनस करके जो ट्रांसफ़र किया जाएगा वो इस प्रकार से यहाँ पर टोटल अमाउंट शो होता होगा। और टोटल जो आपके लिए लोन मिला है तो यहाँ पर दिखाई देता होगा, जैसे कि मेरे केस में दो लाख पैंतीस हज़ार मिला है और टोटल प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर छः हज़ार दो सौ तिहत्तर रुपये जाने वाली है और टोटल लोन अमाउंट सभी काट सभी को काट कर यहाँ पर एक लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ चार रुपये मेरे बैंक अकाउंट में जाएंगे। बारह मंथ के लिए मुझे लोन मिलेगा और दोस्तों मेरी ई एम आई बाईस हज़ार पाँच सौ चौंसठ रुपये की बनेगी। तो इस लोन को लेने के लिए सिंपली से आपके लिए क्या करना है, टिक के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर लिख कर आ जाएगा कि thanks, आपकी जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो चुकी है। नीचे की साइड में आपके लिए डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे हम डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जैसे इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है, ऊपर के साइड में आपके लिए देख लेना है कि यहाँ पर बोल रहे हैं व्यू न्यू लोन एग्रीमेंट आपके लिए करना होगा। तो एग्रीमेंट करने के लिए व्यू एग्रीमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। जो भी लोन अमाउंट आपके लिए पहले दिखाया दिया जा रहा था वो यहाँ पर दिखाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो भी इंटरेस्ट है आपका, जैसे कि यहाँ पर इंटरेस्ट लगा रहे हैं अट्ठाईस सौ तैंतालीस रुपये, वो आपका काटा जाएगा। टिक के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर आप कर सकते हैं, जैसे कि लिख लिखा है इंश्योर your loan, तो मतलब कि इससे आप करना चाहते हैं तो टिक के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। फिर से आपके लिए कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर साइन अप एग्रीमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपके लिए डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका लोन अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा कुछ समय के बाद। तो दोस्तों इस प्रकार से टॉपअप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। I hope मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपके लिए पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।